19 जुलाई 1976 फ्रांस का नीज सहर यहां रोजाना की तरह सुबे के समय सोसाइटी जनरल बैंक में करमचारी पहुंचना शुरू हो गए यह बैंक उस समय दुनिया का सबसे सिक्योर बैंक माना जाता था क्योंकि यहां सुरक्षा के लिए सबसे मजबूत वोल्ट था यही कारण था कि यहां चोरी होना लगबग ना मुम्किन था रोज यहां बैंक के वोलेट को अनलोग करके पहले दर्वाजा कोला जाता फिर उसके बाद क्रमचारी बैंक के अंदर जाते उस दिन भी करमचारी बेंग के वोलेट को कौलने की कोशिज करने लगे लेकिन वो नहीं खुला बता दे इस वोलेट का वज़न करीब 20 तन था पहले भी कई बार इस दर्वाजे को कौलने में दिकत आ चुकी थी दर असल इसके अंदर का लोग अक्सर जाम हो जाता था जिससे वोल्ट बनाने वाली कमपनी की मदद से खुलवा लिया जाता था उस दिन भी बेंग करमचारे को लगा कि साइद इसका लोग अंदर से जाम हो गया है फिर उन्होंने दोबारा वोल्ट बनाने वाली कमपनी को इसकी उतना दी आदे ही गंटे के बाद कमपनी के एक्सपर्ट बेंक पहुंच गई उन्होंने इस दर्वाजे को खोलने की कोशिस की लेकिन हेरानी की बाद ये थी कि इस बार उन्होंसे भी ये दर्वाजे नहीं खुला उन्होंने कई बार इसे खोलने की कोशिस की लेकिन नाकाम्याब रहे उदर बेंक के बार ग्राकों की भीड लग गई थी आखिर का तीन गंटे बाद बेंक रमचारियों और वर्ल्ड कंपनी के एक्षपर्ट ने ते किया कि दर्वाजे में ड्रील से छेद करके देखा जाएगा कि आखिर वर्ल्ड खुलने में दिक्कत कहां आ रही है वर्ल्ड के दर्वाजे पर किसी फोर्स एंट्री के निसान भी नहीं थे जिससे कि ये लग सके कि किसी ने उसे खोला हो या खोलने की कोशिस की हो हेवी ड्यूटी ड्रील से जब छेद करके दर्वाजे के अंदर देखा गया तो सभी के होस उड़ गए दर असल वर्ल्ड के दर्वाजे को किसी ने वेल्ड करके अंदर से बंद कर दिया था ये मंजर देखकर बेंकरमचारियों का हिरान होना लाजमी था क्योंकि वर्ल्ड के दर्वाजे के अंदर जाने का बस एक ही रास्ता था इसके अलावा नहीं इसके अंदर कोई रोसंदान था और नहीं कोई खिड़की वोल्ड को अनलोग करके ही दर्वाजा कुल सकता था तो आखिर इसे अंदर से किसने वेल्ड करके बंद किया था यह सवाल सबके मन में था फिर ते किया गया कि दिवार में बड़ा छेद करके अंदर जाया जाये लेकिन यह दिवारे भी कापी मजबूत थी इन दिवारों में छेद कर पाना कापी मुश्किल बरा था इसमें लोए भी लगे हुए थे खेर कई गंटों की मैनत के बाद इसमें इतना बड़ा छेद हो कि एक इंसान अब आसानी से अंदर जा सकता था जब अंदर का मंजर देखा गया तो सभी के होसी उड़ गए बेंक में चोरी हो चुकी थी कुछ लोकर्स तूटे तो कुछ खुले पड़े थे वही दिवार पर इस्प्रे से कुछ अलपाज लिखे हुए थे जो की फ्रेंच पर एक सुरंग बनी हुई है अब आगे का काम पुलीस का था पुलीस मौके पर पहुंच चुकी थी डखेत बैंक में मौझूद पैसा और सोना लेकर फ्रार हो गए थी जो सुरंग उन्होंने बनाई थी वो सेर के सबसे बड़े अंडर ग्राउंड सीवरेज लाइन में जा का भी इस्तमाल किया था गार्डियन के मुताभी किये लूट 20 मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की थी जिसकी आज के जमाने में कीमत 110 मिलियन डॉलर यानी 900 करोड 12 रूपियों के बराबर है यह उस दोर की सबसे बड़ी बैंक लूट थी उस समय फ्रांस के बैंक में हुई पूरी दुनिया को पता लग चुका था पुलिस अब उन लुटेरों की तलास में जुट गई जिनों ने इस बैंक रोबरी को अंजाम दिया तीन महिने के बाद यानी अक्टुमबर 1976 में पुलिस को एक बहुती बड़ी लीड मिली डकेतों के ग्रूप का एक मेंबर अपनी गिरो चोटी मोटी चोरियाई किया करता था पहले पुलिस को ये बात हजम नहीं हो रही थी कि ये गिरो इतनी बड़ी बैंक लूट भी कर सकता है लेकिन बाद में पता चला कि इसका मास्टर माइंड तो कोई और ही था गेंग के लोगों ने मास्टर माइंड का नाम बताया अलबर्ट शिपा जी आरी अलबर्ट एक पोटोग्रापर था पुलिस ने जब इसे अरेस्ट किया तो उसने बिना किसी जिज़क के ये कबूल कर लिया कि बेंग रोबरी का मास्टर माइंड वही है अलबर्ट ने बताया कि उसने पहले इस बेंग में लोकर लिया था फिर बहाने से वहाँ जाकर सारी चीजों की पोटो कीच लिया करता था उसने अपने ही लोकर में एक अलर्म कलोक रखा जिसका अलर्म रात के समय पर सेट कर दिया जब अलार्म बजने से भी कोई अलर्ट नहीं हुआ और नहीं कोई सिक्योर्टी अलार्म बजा तो उसे कंफर्म हो गया कि वोलेट में कोई सिक्योर्टी सिस्टम नहीं लगा है फिर वे इंजिनियर के बेस में सिटी गोर्नमेंट के ओपीस गया और वहां से सेर का नक्सा निकल वाया इस मैप में सीवरेज लाइन कहां और कितना दूर है जिसका अंदाजा लगया फिर उसने केलकुलेशन की तो पाया की अगर वे सीवरेज लाइन में 26 फीट की टनल बनाए तो वे सिधा बेंग के अंदर निकल सकता है इस काम के लिए बहुत ही मैनत की जरूरती लियाजा अलबर्ट ने इसके लिए सेर के गेंगस्टर से कॉंटेक्ट किया और उसे अपना प्लान बताया उस गेंगस्टर ने अपने आदमियों को इस काम पर लगा दिया अगले 27 गंटे तक उन्होंने बड़े ही आराम से लूट की, वहां उन्होंने लंच भी किया और डिनर भी, फिर लूट पाट करके उसी टनल से फरार हो गए, पुलीस ने अलबर्ट के इस बयान के बाद उसे कोट में पैस किया, अलबर्ट ने वहां भी अपना जुर्म कबू जब उसे कमरे में लेकर गए और कोट के बारे में पूछने लगे तो अलबर्ट ने मोका पाते ही कमरे की घिड़के से चलांग लगा दी, वहां पहले से ही एक बाई कड़ी थी, अलबर्ट तुरंट उसमें बैटा और फिर वहां से परार हो गया, पुलीस की लाग कोशिसो के बाद भी वह नहीं पकड़ा जा सका, कई साल बाद उसका इंटर्विव एक इटली के चैनल में ब्रोड़कास्ट हुआ, इसमें उसने बताए कि उसे बारा साल की उमर में खजानों को डूणने का सोग था, और ये सोग उसने बैंक रोबरी से पूरा किया, इसके बाद अ किसी को पता नहीं लगा, फिर आर जोन उनिस सो उननपे में अलबर्ट की मोत हो गई, अलबर्ट की मा का कहना था कि उसकी डेड़ बोड़ी को कोई गर के बाहर रख गया था